अब हम मज़ीद जान लेते हैं asset replacement with an identical asset की प्रॉब्लम के बारे में। तो जैसे कि अपनी लास्ट वीडियो में हम जेम्स से रिलेटेड एक प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे थे, जिसमें रिक्वायरमेंट ये थी कि ये असेस करें कि कंपनी कितने फ्रीक्वेंटली अपने एसेट को रिप्लेस करेगी। तो यहाँ पर इससे रिलेटेड हम कुछ वर्किंग जो है वो ऑलरेडी परफॉर्म कर चुके थे, जिसमें अगर कंपनी हर साल रिप्लेस करे तो प्रेजेंट वैल्यू क्या थी वो हमने कैलकुलेट किया। इसी तरह हर दो साल बाद रिप्लेस करे तब और हर तीन साल बाद रिप्लेस करे तो तब क्या प्रेजेंट वैल्यू है वो हमने कैलकुलेट कर ली थी। अब हमने ईयर फोर पर उसी तरह से प्रेजेंट वैल्यू को कैलकुलेट करना है जैसे हमने बाकी तीन केसेस में किया था। अब अगर कंपनी हर चार साल बाद अपने एसेट को रिप्लेस करेगी तो यहाँ पर सबसे पहले हम पहले साल की जो कॉस्ट है उसको यहाँ से आउटफ्लो में शो करेंगे, क्योंकि पहले साल की कॉस्ट जो है वो कंपनी लगाएगी। इसी तरह से दूसरे साल की भी कॉस्ट कंपनी लगाएगी, इसी तरह तीसरे साल की भी जो कॉस्ट है वो यहाँ पर कंपनी लगाएगी। और ये वही रनिंग कॉस्ट है जो कि इस मशीन से रिलेटेड है, जो एक्सपेंस ज़रूर होगा। लेकिन हम यहाँ पर नेट को करके क्यों नहीं लेते? क्योंकि हर साल मशीन की रीसेल वैल्यू हमें नहीं मिलेगी, इसलिए। लेकिन जो कॉस्ट जो है रनिंग कॉस्ट वो हर साल मशीन की लगेगी, इसलिए हम यहाँ पर उसकी कॉस्ट को लिखते हैं। अब अगर हम देखें तो ईयर फोर पर हमने नेट कैश फ्लोज लेने हैं, क्योंकि पहले तीन साल तक तो सिर्फ आउटफ्लो था। अब अगर ईयर फोर में नेट कैश फ्लोज पर अगर हम आए तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि रीसेल वैल्यू अब पच्चीस सौ रुपए की बच गई है। इस रीसेल वैल्यू में से हमने रनिंग कॉस्ट को एलिमिनेट करना है, तो हमें पता चल जाएगा कि एक्चुअली जो नेट कैश फ्लो है वो कितना है। तो यहाँ पे नेगेटिव twelve thousand five hundred rupees का कैश फ्लो शो हो रहा है, जिसका मतलब ये है कि कंपनी ने जो नेट कैश आउटफ्लो है वो बारह हजार पाँच सौ रुपए का करना है। बेसिकली तो कॉस्ट इतनी थी, लेकिन पच्चीस सौ रुपए रीसेल वैल्यू ने कवर कर लिए, तो रिमेनिंग जो बच गई वो कॉस्ट बच गई। तो ये जो कॉस्ट है ये नेट कैश आउटफ्लो है। इसको भी यहाँ पे हम ईयर फोर में ईयर फोर के आगे लिख देंगे नेगेटिव फिगर के साथ। अब हमने क्या करना है कि प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट करनी है टेन परसेंट पर इन तमाम सालों की। तो जिस तरह से हमने बाकी के लिए प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट की थी बाकी केसेस के लिए, इसी तरह से यहाँ पे भी हम प्रेजेंट वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर के थ्रू, जो कि था one plus R raise to power minus N.
पहले साल का फैक्टर हमने 0.909 निकाला था, दूसरे साल का फैक्टर 0.826 था, इसी तरह से बाकी सालों के भी हमने फैक्टर्स निकाल लिए थे। अब अगर देखा जाए तो पहले साल का अगर फैक्टर 0.909 है, उसको हमने मल्टीप्लाई करवा देना है कैश फ्लो से, तो ये हमारे पास आ जाएगा नेगेटिव 6817.5, जिसको हम राउंड ऑफ करके 6818 रुपीस भी लिख सकते हैं। अब जिस तरह से हमने पहले साल के लिए कैलकुलेट किया है प्रेजेंट वैल्यू को, इसी तरह से हम बाकी सालों के लिए भी प्रेजेंट वैल्यू को कैलकुलेट कर लेंगे और फिर यहाँ पर टोटल प्रेजेंट वैल्यू को लिख देंगे। टोटल प्रेजेंट वैल्यू करने के लिए हम इन तमाम वैल्यूज को आपस में ऐड कर देंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगी 58,830 रुपीस की प्रेजेंट वैल्यू अगर कंपनी हर चार साल बाद अपने एसेट को रिप्लेस करती है तब। अब यहाँ पर तो हमने ये कैलकुलेट कर लिया है कि अगर कंपनी अपने एसेट को हर साल रिप्लेस करती है तो प्रेजेंट वैल्यू क्या होगी। अब क्योंकि आइडेंटिकल मेथड है तो आइडेंटिकल मेथड के लिए कंपनी क्या करती है, कंपनी आइडेंटिकल मेथड के लिए सॉरी आइडेंटिकल एसेट अगर कंपनी के पास एक जैसा एसेट हो तो उसके लिए कंपनी इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट, जिसे ई ए सी भी कहा जाता है, इस कॉस्ट को कैलकुलेट करती है और इसकी बेसिस पर देखती है कि सबसे लोएस्ट कौन सी इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट है, उस पॉइंट पर कंपनी अपने एसेट को रिप्लेस कर देती है। तो यहाँ पर इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट को कैलकुलेट करने के लिए जो हम डिस्काउंट रेट इस्तेमाल करेंगे वो आएगा हमारे पास 10%, जिस पे हमने ये प्रेजेंट वैल्यू को कैलकुलेट किया है। अब इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट को हम कैलकुलेट करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर कंपनी हर साल अपने एसेट को रिप्लेस करे, जिस तरह से यहाँ पे हमने चार केसेस बनाए थे, उन्हीं चार केसेस की हमने इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट को कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे अगर कंपनी हर साल अपने एसेट को रिप्लेस करती है तो उस केस में क्या हमारे पास इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट आएगी, उसको हम यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे। और इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट को हम किस तरह से कैलकुलेट करते हैं कि जितनी भी हमने प्रेजेंट वैल्यू कैलकुलेट की है वो और कम्युलेटिव जो फैक्टर है कंपनी के पास डिस्काउंट रेट की बेसिस पर, उससे हमने इस प्रेजेंट वैल्यू को डिवाइड कर देना है, जो कि हमने लास्ट अपनी वीडियो में पूरे कंसेप्ट्स के साथ सीखा था। तो अब यहाँ पर हर साल अगर रिप्लेस किया जाए तो उसकी प्रेजेंट वैल्यू है 18,182 रुपीस। हम यहाँ पर इस प्रेजेंट वैल्यू को लिख देंगे और उसके बाद डिवाइड कर देंगे इसको कम्युलेटिव फैक्टर से। तो क्योंकि ये हर साल करना है तो जो कम्युलेटिव फैक्टर होगा वो हमारे पास सिंपल आएगा, सिंपल इंटरेस्ट रेट वाला फैक्टर, सिंपल डिस्काउंट फैक्टर, जिसके बेसिस पर 0.909 एक साल के लिए हमने कैलकुलेट कर लिया था। तो अब यहाँ पर हम इसको डिवाइड कर देंगे 0.9 नाइन से। तो ये हम जब कैलकुलेट करेंगे हमारे पास पहले साल की इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट आ जाएगी twenty thousand, twenty thousand two rupees की। इसको हम बोल्ड फिगर कर देते हैं ताकि हमें याद रहे कि ये हर साल अगर कंपनी रिप्लेस करती है तो कंपनी को इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट बीस हजार दो रुपए की पे करनी पड़ेगी। इसी तरह से नेक्स्ट ईयर के लिए हमने क्या करना है, नेक्स्ट ईयर के लिए भी हमने replacement, sorry, equivalent annual cost को कैलकुलेट कर लेना है। तो अब हमने जो रिप्लेसमेंट कैलकुलेट करनी है वो हमने हर दो साल की करनी है। उसके लिए भी हम इसी तरह से इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट को कैलकुलेट करेंगे, जिसमें अगर हम देखें तो हमारी जो दूसरी केस में प्रेजेंट वैल्यू आ रही है वो आ रही है thirty two thousand six hundred forty four rupees की। तो हम यहाँ पर उस वैल्यू को लिख देंगे, उसके बाद इसको हम डिवाइड कर देंगे फैक्टर के साथ। तो इसका फैक्टर कैलकुलेट करने के लिए हम एनुइटी का फार्मूला लगाएंगे और अगर एनुइटी के फार्मूले की बात की जाए तो एनुइटी का जो फैक्टर है उसका फार्मूला हमारे पास आता है one minus one plus R raise to power minus N divided by R. यहाँ पे जो आर है ये नंबर ऑफ, सॉरी, जो आर है वो डिस्काउंट रेट को प्रेजेंट कर रहा है, जो एन है वो नंबर ऑफ ईयर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है और नीचे वाला भी आर जो है वो जो हमारे पास डिस्काउंट रेट है उसको प्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पे वन, वन में से हम one minus one plus R जो है वो हमारे पास टेन है, जिसको हम zero point one zero ten percent लिखेंगे और इसको हम रेज टू पावर कर देंगे माइनस टू, क्योंकि हर दो साल के बाद की हमने एनुइटी को कैलकुलेट करना है और इसको हम डिवाइड कर देंगे डिस्काउंट रेट के साथ। तो ये जब हम कैलकुलेट करेंगे ये आ जाएगा वन पॉइंट सेवन थ्री सिक्स। अब हमने क्या करना है कि इसको हमने डिवाइड कर देना है वन पॉइंट सेवन थ्री सिक्स के साथ, तो ये हमारे पास कैलकुलेट करने के बाद आ जाएगा eighteen thousand eight zero four rupees. अब इसी तरह से जिस तरह से हमने दूसरे साल के लिए रिप्लेसमेंट कॉस्ट को कैलकुलेट किया है, इसी तरह से तीसरे साल के लिए भी हम रिप्लेसमेंट देखेंगे इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट के थ्रू, और उसमें हम करेंगे क्या कि जो तीसरे साल, ती, तीसरे केस में हमारे पास जो प्रेजेंट वैल्यू थी उसको हम डिवाइड कर देंगे टू पॉइंट फोर एट सेवन के साथ, जो कि एनुइटी फैक्टर के थ्रू हमने कैलकुलेट कर लिया है। जब हम इसको भी कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा seventeen thousand nine fifty seven rupees की इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट अगर कंपनी हर तीन साल बाद अपने एसेट को रिप्लेस करती है तब। अब अगर कंपनी हर चार साल के बाद अपने एसेट को रिप्लेस करती है तो उस केस में हम fifty eight thousand eight thirty जो कि चौथे चा-, चौथे केस की हमारे पास प्रेजेंट वैल्यू आई थी, इसको डिवाइड कर देंगे एनुइटी फैक्टर के साथ जो कि थ्री पॉइंट वन सेवन आ रहा है।
जब हमने इसको डिवाइड किया तो ये आ जाएगा 18,558। अब यहाँ पे हम इसको भी बोल्ड कर देते हैं और ऊपर वाली फिगर को भी बोल्ड कर देते हैं। अब यहाँ से हम ये अंदाजा लगाते हैं कि कंपनी को कब अपने जो एसेट है उसको रिप्लेस करना चाहिए। तो जो फाइनल डिसीजन है उसके लिए हमने बात की थी कि जहां पर कंपनी की इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट सबसे ज्यादा कम होगी उस पॉइंट पर कंपनी अपने एसेट को रिप्लेस कर देगी। तो यहाँ पे हम देखें तो पहले साल की 20,002 है, दूसरे साल की 18,804 रुपए है, तीसरे साल की 17,957 रुपीज और चौथे साल की 18,558 रुपीज है। इनमें जो सबसे कम इक्विवेलेंट कॉस्ट है वो हमारे पास अगर कंपनी हर तीन साल बाद अपने एसेट को रिप्लेस करती है उस टाइम पीरियड की, उस साइकिल की आ रही है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि कंपनी को हर तीन साल बाद अपने एसेट को रिप्लेस करना चाहिए ताकि कंपनी कम से कम एनुअल कॉस्ट को बियर कर सके। तो इस तरह से Identical Asset के लिए जो हमारे पास रूल हो गया, डिसीजन रूल, वो ये होगा कि जहां पर लोएस्ट इक्विवेलेंट एनुअल कॉस्ट होगी उस पॉइंट पर कंपनी अपने एसेट को रिप्लेस करेगी। तो इस तरह से आज की इस वीडियो में हमने जान लिया कि जब भी कंपनी ने एक सिमिलर या Identical Asset के साथ अपने एसेट को रिप्लेस करना होता है तो उसके लिए हम किस तरह से कैलकुलेशंस को परफॉर्म कर सकते हैं।